मृत्युशैया पर पड़े रावण ने लक्ष्मण से क्या कहा? जब रावण मरणासन अवस्था में पड़ा था, तब भगवान राम ने लक्ष्मण को रावण से शिक्षा लेने को कहा, क्योंकि राम भी जानते थे कि रावण इस संसार के नीति, राजनीति और शक्ति के महान पंडित थे। इसलिए राम ने लक्ष्मण से कहा कि तुम रावण के पास जाओ, उससे जीवन से जुड़ी ऐसी शिक्षा प्राप्त करो जो तुम्हें और कोई नहीं दे सकता है। भगवान राम की बात सुनकर लक्ष्मण मृत्युशैया पर पड़े रावण के सिर के पास जाकर खड़े हो गए, लेकिन लक्ष्मण के काफी देर खड़े होने पर भी रावण ने कुछ नहीं कहा। लक्ष्मण राम के पास वापस आ गए और कहा कि प्रभु, मैं बहुत देर तक रावण के पास खड़ा रहा, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा। तब भगवान राम बोले कि किसी से ज्ञान प्राप्त करने के लिए उसके सिर नहीं बल्कि चरणों के पास खड़ा होना चाहिए। इसके बाद लक्ष्मण फिर से रावण के चरणों के पास जाकर खड़े हो गए और रावण ने मरने से पहले लक्ष्मण को जो बातें बताई वह आज भी हर किसी को जरूर जानना चाहिए। रावण ने मरने से पहले कहा कि अपनी शक्ति और पराक्रम में इतना घमंड नहीं करना चाहिए कि शत्रु तुच्छ लगने लगे। मुझे ब्रह्मा जी से वरदान मिला था कि मानव और वानर के अलावा कोई मुझे मार नहीं सकेगा, लेकिन इसके बावजूद मैंने इन्हें तुच्छ मान लिया और यही मेरी सबसे बड़ी भूल थी, जिस कारण आज मैं मरणासन अवस्था में पड़ा हूँ। रावण का दूसरा उपदेश था कि अपने शत्रु और मित्र के बीच पहचान करने की समझ होनी चाहिए। कई बार हम शत्रु को अपना मित्र समझ लेते हैं, जो कि बाद में हमारे शत्रु साबित होते हैं। वहीं जिसे हम शत्रु समझकर पराया कर देते हैं, वही हमारे असली मित्र होते हैं। रावण ने लक्ष्मण को ज्ञान देते हुए कहा कि अपने जीवन के गूढ़ रहस्यों के बारे में किसी को नहीं बताना चाहिए, फिर चाहे वह अपना कितना भी सगा क्यों न हो, क्योंकि विभीषण जब लंका में था तब वह मेरा शुभेच्छुक था और जब वह राम की शरण में गया तो वह मेरे ही विनाश का कारण बन गया। रावण का चौथा उपदेश था कि किसी भी पराई स्त्री पर बुरी नज़र नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि जो व्यक्ति पराई स्त्री पर बुरी नज़र रखता है वह नष्ट हो जाता है। रावण का आखिरी उपदेश था कि किसी भी शुभ या अच्छे काम के लिए देरी नहीं करनी चाहिए, वहीं अशुभ काम के लिए जितना मोह वंश करना पड़े उसे उतना टालने का प्रयास करना चाहिए। अंत में राधे राधे। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर जरूर करें। धन्यवाद।